तो सबसे पहले गाइस यहाँ पे आप प्रूफ देख सकते हैं, हमने अभी भी एक फ्रेंड का लोन अप्लाई करा है। उनको यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पैसों की इमरजेंसी थी और उनको यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये का लोन रिक्वायरमेंट थी। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे ही उन्होंने इस Loan App से लोन अप्लाई किया, उनको यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये का लोन अप्रूवल मिल चुका है और सक्सेसफुली लोन अमाउंट उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी हो चुका है। और ये लोन उनको सिर्फ और सिर्फ केवाईसी कंप्लीट करके ही मिल गया, बिना किसी इनकम प्रूफ के, बिना किसी बैंक बैंक स्टेटमेंट के। तो ऐसे ही दोस्तों अगर आपको भी पैसों की बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी है और आप भी तुरंत अपने मोबाइल फ़ोन से लोन पाना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस Loan App के बारे में बताने वाला हूं। ये कौन सा Loan App है, कैसे आपको इस Loan App से लोन अप्लाई करना है और साथ ही साथ लोन अप्रूव हो जाने के बाद उस पैसे को आप अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे, यानी लोन अप्लाई से लेकर उस पैसे को बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने तक का कंप्लीट प्रोसेस आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इस Loan App से लोन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप इस Loan App को अपने फ़ोन पर डाउनलोड करेंगे। इस Loan App का डाउनलोड लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और comment बॉक्स में मिल जाएगा। जाकर आप उस लिंक पर क्लिक करके इस Loan App को डाउनलोड कर सकते हैं और वीडियो के एंड में मैं आपको इस Loan App का नाम भी रिवील कर दूंगा। तो पहले आप अप्लाई प्रोसेस समझ लीजिए। तो जैसे आप Loan App को डाउनलोड करके ओपन करेंगे, इस प्रकार आपके सामने फर्स्ट इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर आपको इनका टर्म और कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा, तो इसके लिए आप I agree पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ये आपसे आपके फ़ोन का कुछ परमिशन मांगेगा, तो इसको आपको अलाउ कर देना है। अब जैसे आप सारा परमिशन अलाउ करेंगे, अब यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई करना होगा लोन अप्लाई करने के लिए। तो आप अपना मोबाइल नंबर को डालेंगे, देन आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। अब आप मोबाइल नंबर डाल के जैसे ही सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल पे एक ओटीपी रिसीव होगी, तो आप उस ओटीपी को एंटर करेंगे, देन लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम ओटीपी डाल के लॉगिन कर लेते हैं। अब ओटीपी डाल के जैसे आप लॉगिन करते हैं दोस्तों, आपको फर्स्ट स्टेप पे ही अपना आधार डिटेल्स वेरीफाई करना होगा। तो सिंपली आप अपना आधार कार्ड का नंबर डालेंगे, देन इसके बाद आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को आप डालेंगे, देन आप वेरीफाई आधार पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम अपने आधार डिटेल्स को वेरीफाई कर लेते हैं। अब जैसे आप अपना आधार डिटेल्स को वेरीफाई कर लेंगे, अब आप नेक्स्ट स्टेप में आ जाएंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको सबसे पहले अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करना होगा, आप सैलरीड पर्सन हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो, तो जो भी आपकी एम्प्लॉयमेंट टाइप है वो आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप कहीं जॉब करते हैं, आपके बैंक खाते में मंथली सैलरी आता है तो आप सैलरीड को सिलेक्ट करेंगे, और अगर आप अपना काम खुद का बिजनेस चलाते हैं तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे आपको फिर से कुछ डिटेल्स देने होंगे, जैसे कि आप अपना एक पर्सनल ईमेल एड्रेस डालेंगे। इसके बाद आपको कंपनी नेम इंटर करना होगा जिस कंपनी में आप काम करते हैं। इसके बाद आपको कंपनी का फुल एड्रेस डाल देना है जहां पे कंपनी स्थित है। इसके बाद आप अपना मंथली इनकम डालेंगे, जो भी आपकी एक महीने की इनकम है वो आप डालेंगे। तो, तो यहाँ पे आप अपने मर्जी के हिसाब से इनकम डाल सकते हैं, बढ़ा चढ़ा कर कोई भी एक इनकम डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे आपको कोई भी इनकम प्रूफ नहीं देना होगा। नीचे आपका आधार डिटेल्स शो हो जाएगा, तो सब कुछ आप फिल करेंगे। अब दोस्तों सब कुछ फिल कर लेने के बाद नीचे आपको सेव डिटेल्स पे क्लिक कर देना है।
अब जैसे आप सेव डिटेल्स पे क्लिक करते हैं, अब आपको यहाँ पे रेफरेंस डिटेल्स देने होंगे। तो रेफरेंस में आपको दो पर्सन का मोबाइल नंबर देना होगा। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे आपको चार रेफरेंस ऐड करने का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट और सेकंड दोनों ही रेफरेंस देना है, बाकी तीन और चार ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो दे सकते हैं, नहीं तो आपको नहीं देना है। तो दोस्तों मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये रेफरेंस क्यों लिया जाता है। तो मान लीजिए दोस्तों अगर आप इस Loan App से लोन लेते हैं और उस लोन को आप रिपेमेंट नहीं करते हैं, तो आप यहाँ पे जिनका नंबर रेफरेंस में देंगे, ये लोन कंपनी उनको भी कॉल करेगी आपसे लोन रीपेमेंट करवाने को लेकर। तो आप यहाँ पे रेफरेंस ऐड करेंगे तो रेफरेंस वन में पहले जिनका मोबाइल नंबर देंगे उनका नाम, उनके साथ आपका क्या रिलेशन है, उनका मोबाइल नंबर। इसी तरीके से रेफरेंस टू में भी आपको उनका नाम, उनके साथ आपका क्या रिलेशन है, आप फादर मदर स्पाउस किसी का भी मोबाइल नंबर दे सकते हैं। इसके बाद आप सेव डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम अपना रेफरेंस डिटेल्स यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। अब दोस्तों रेफरेंस डिटेल्स ऐड कर लेने के बाद अब यहाँ पे आपको अपना पैन डिटेल्स वेरीफाई करना होगा। इसके बाद आपको अपना बैंक डिटेल्स देना होगा, जिस बैंक अकाउंट में आप अपने लोन अमाउंट को लेना चाहते हैं। तो सबसे पहले आप अपना पैन कार्ड का नंबर एंटर करके वेरीफाई ऑप्शन पे क्लिक करके पैन नंबर को वेरीफाई करेंगे। इसके बाद नीचे आपको अपना बैंक डिटेल्स देना है। तो सबसे पहले बेनिफिशियरी नेम डालेंगे, यानी जो भी आपके बैंक अकाउंट में नाम है वो नाम आप डालेंगे। आप अपना बैंक नेम सेलेक्ट करेंगे, जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है, एचडीएफसी बैंक में या एसबीआई बैंक में, पंजाब नेशनल बैंक में, तो, तो जिस बैंक में आपका बैंक अकाउंट है उस बैंक नेम को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप अपना बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे, बैंक अकाउंट नंबर को दोबारा कंफर्म करेंगे, बैंक का आईएफएससी कोड डालेंगे। इसके बाद आप सेव डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम अपना पैन डिटेल्स वेरीफाई करके बैंक डिटेल्स फिलअप करके सेव डिटेल्स पे क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों PAN details and bank details submit कर देने के बाद अब यहाँ पे आपको अपना एक फेस सेल्फी कैप्चर करके अपलोड करना है। तो हम यहाँ पे पहले ही अपना सेल्फी कैप्चर करके अपलोड कर दिए हैं। अब सिंपली नीचे आपको सेव डिटेल्स पे क्लिक कर देना है। तो आप भी अपना एक सेल्फी अपलोड करके सेव डिटेल्स पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे आप अपना सेल्फी अपलोड कर देंगे, सक्सेसफुली आपका लोन एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। देख सकते हैं हमारा लोन एप्लीकेशन सबमिट हो गया है और हमें यहाँ पे बताया गया है वेरिफिकेशन पेंडिंग, यानी अभी हमारा वेरिफिकेशन पेंडिंग है। यहाँ पे बताया गया your application has been submitted for approval, we will notify status within 24 to 48 working hour. तो दोस्तों हमें बताया गया कि हमारा जो लोन एप्लीकेशन वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है, लेकिन अभी अप्रूवल नहीं किया गया है। अप्रूवल होने में 24 टू 48 our का टाइम लग सकता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे 24 टू 48 our का टाइम लिया जाता है, लेकिन 5 से 10 मिनट के अंदर आपका लोन एप्लीकेशन वेरीफाई हो जाएगा। कभी कभार 24 टू 48 our का टाइम लग जाता है। तो चलिए हम यहाँ पे वेट करते हैं, देखते हैं हमारा लोन एप्लीकेशन कितने टाइम में अप्रूव हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मात्र हम पाँच मिनट वेट किए हैं और पाँच मिनट के अंदर ही हमारा लोन अप्रूव हो चुका है। देख सकते हैं हमें कंग्रेचुलेसन का मैसेज मिल गया है और हमें बताया गया your profile has been approved, now get instant money in your bank account. हमारा जो लोन है वो सक्सेसफुली अप्रूव हो गया है और हमें यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये का लोन अप्रूव किया गया है। इसके बाद छः हज़ार रुपये का, सात हज़ार रुपये और आठ हज़ार रुपये का भी लोन ऑफर हमें दिखाया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं पाँच हज़ार रुपये का जो अमाउंट है वो अभी हमें दिया जा रहा है, हमें अप्लाई नाउ का भी ऑप्शन दिख रहा है और बाकी यहाँ पे लॉक है। तो जैसे ही दोस्तों आप यहाँ से एक बार फर्स्ट टाइम लोन लेके लोन को टाइम पे रिपेमेंट कर देंगे, उसके बाद आपको नीचे का जितने भी ऑफर दिख रहा है वो सारा लोन आपको मिलते जाएगा। जैसे कि 5000 आपने एक बार लोन लिया, उसको टाइम पे रिपेमेंट कर दिया, इसके बाद आपको 6000 मिलेगा, 6000 रुपये आप लोन लिए, इसको भी आप रिपेमेंट कर दिए, इसके बाद आपको 7000 रुपये लोन मिलेगा। इसी तरीके से आपका जो क्रेडिट लिमिट होगा वो बढ़ते जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं 5000 रुपये का लोन हमें मिल चुका है। अब इसको आपको कैसे अप्लाई करना है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो सिंपल आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आप अप्लाई नाउ पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपका लोन का कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पे दिख जाएगा। तो आप अपना कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पे चेक कर लेंगे। जैसा कि यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं 5000 रुपये के लोन में दो सौ रुपये का इंटरेस्ट रेट हमें देना होगा। इनका जो कन्वीनियंस फी है वो चार सौ रुपये देने होंगे, प्रोसेसिंग फी छः सौ रुपये देने होंगे, जीएसटी एक सौ अस्सी रुपये देने होंगे और हमें जो टेनर मिला है वो सिर्फ और सिर्फ टेन डेज, यानी ये Loan App आपको सिर्फ और सिर्फ 10 दिन के लिए ही लोन देती है। बाद में आप जैसे एक बार यहाँ से लोन लेकर लोन को टाइम पर रिपेमेंट करेंगे और जब आपको हाईएस्ट लोन अमाउंट मिलेगा उस टाइम हो सकता है आपको टेन्योर ज़्यादा टाइम का मिल सकता है। तो अभी हमें यहाँ पे 10 दिन का ही टाइम मिला है और जो यहाँ पे डिसबर्सल अमाउंट है वो भी देख सकते हैं छत्तीस सौ बीस रुपये, यानी पाँच हज़ार रुपये के लोन में छत्तीस सौ बीस रुपये हमारे बैंक अकाउंट में क्रेडिट किए जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप सब कुछ चेक कर लेंगे, अगर आपको सब कुछ सही लगता है और आप इस लोन को लेना चाहते हैं तो आप सिंपल अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं हम जैसे अप्लाई नाउ पे क्लिक किया हमारा डिसबर्सल पेंडिंग है। यहाँ पे बताया गया your disbursement is in progress, it will be credit in your bank account within six to twelve working hour. तो दोस्तों हमें बताया गया कि हमारा जो लोन अमाउंट है वो हमारे बैंक अकाउंट में डिसबर्सन होने के वो हमारे बैंक अकाउंट में डिसबर्समेंट होने के प्रोग्रेस में है और हमारे बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट क्रेडिट होने में छः घंटे से बारह घंटे का टाइम लग सकता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ भी दोस्तों छः से बारह घंटे का टाइम लिया जाता है, लेकिन छः से बारह घंटे का टाइम नहीं लगता है। कुछ ही टाइम के अंदर आपका लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में सक्सेसफुली क्रेडिट हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करते हैं। अब दोस्तों देख सकते हैं हमारा लोन अमाउंट सक्सेसफुली हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी हो चुके हैं। हमें यहाँ पे रिपेमेंट डेट भी बता दिया गया है कब हमें इसको रिपेमेंट करना है और कितना अमाउंट हमें रिपेमेंट करना है। तो जैसा दोस्तों आपने देखा है इस Loan App से लोन अप्लाई करने का प्रोसेस बिल्कुल ईजी है और आप यहाँ से इंस्टेंट तुरंत इमरजेंसी लोन ले सकते हैं। अब चलिए मैं आपको बता देती हूँ इस Loan App का नाम क्या है। तो दोस्तों इस Loan App का नाम है instant fund instant loan app. दोस्तों इस Loan App की रेटिंग रेट एंड डाउनलोडिंग की बात करें तो 4.3 इसका रेटिंग रेट है और वन लाख प्लस लोगों ने इस Loan App को डाउनलोड किया है और इस Loan App से लोन लिया है। इनका जो रिव्यू है वो भी बहुत ही बेस्ट है। तो आप यहाँ से लोन ट्राई कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो में लोन अप्लाई करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाया है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है वीडियो के नीचे comment कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.